एक ऐसी यूनिवर्सिटी जहां पे लाखों बच्चों का एडमिशन लेने का होता है मन, या एक ऐसी यूनिवर्सिटी जहां पे हजारों पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके बच्चे ले ले एडमिशन। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं delhi university की। Delhi University हमारे देश की सबसे ज्यादा प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी है और अगर मैं बात करूं CUET 2023 की, CUET 2022 की, तो सबसे ज्यादा CUET के अंदर Delhi University को बच्चों ने एस्पायर किया था, या फिर मैं बोलूंगा सबसे ज्यादा डिमांड थी Delhi University की। और स्टूडेंट्स, Delhi University अपने एडमिशन प्रोसेस के लिए बहुत ज्यादा स्पेसिफिक है। अगर मैं बात करूं आंकड़ों की, तो CUET 2023 के अंदर लगभग तीन साढ़े तीन लाख बच्चों ने Delhi University को एस्पायर किया था और Delhi University ने सिर्फ और सिर्फ दो से सवा दो लाख बच्चों को ही शॉर्टलिस्ट किया था फॉर their counselling process. जी हां दोस्तों, सबसे ज्यादा प्रतिष्ठित कॉलेज आप सभी का Delhi University है। और अभी इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं न्यू admission policy released, और आप सभी को दिमाग में यह रखना है कि क्या-क्या चीजें आप सभी को जब आप काउंसलिंग प्रोसेस भरेंगे, जब आप लोग अपना CUET का एग्जामिनेशन भरेंगे, आप फॉर्म फिलिंग करेंगे, तो Delhi University को किस तरीके से एस्पायर करना है। जितना ज्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए पढ़ाई है, उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी को फॉर्म फिलिंग भी होता है। और जितनी भी यूनिवर्सिटीज को आप एस्पायर कर रहे हैं तो उन यूनिवर्सिटीज की रिक्वायरमेंट क्या है, तो फॉर्म फिलिंग के दौरान वो सारी की सारी चीजें आप सभी को मद्देनजर रखनी है। तो स्टूडेंट्स, मैं वरुण गोयल आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग से प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पे आप सभी को CUET से रिलेटेड हर एक चीज मिलती है और हर एक चीज गाइड की जाती है कि आप लोग अपने ड्रीम यूनिवर्सिटी तक कैसे पहुंचे। So students, without any further ado जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस क्लास को, राइट। तो सबसे पहली आप सभी के डाउट क्या आता है बच्चों के दिमाग में, यह आता है कि अगर हम लोगों ने CUET 2023 का एग्जामिनेशन दिया था और उसके अंदर हम लोगों ने अच्छे मार्क्स स्कोर कर लिए थे, कि क्या हम लोग CUET 2023 का स्कोर कार्ड ले सकते हैं? नहीं, Delhi University ने अपने पूरा एडमिशन प्रोसेस के अंदर बता दिया है कि आप सभी को CUET 2024 का ही स्कोर कार्ड लगेगा, नहीं तो और कोई नहीं लगेगा। और अगर आप लोग रेगुलर स्टूडेंट बनना चाहते हैं, तो अगर मैं बहुत देखो बहुत टेक्निकल वर्ड्स में नहीं जाऊंगा, रेगुलर स्टूडेंट्स को CUET 2024 एग्जामिनेशन देना पड़ेगा। अगर रेगुलर स्टूडेंट्स के अलावा बहुत तरीके हैं आपका Delhi University के अंदर एडमिशन लेने का, वो क्या है, स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग से, एनसीडब्ल्यूईबी का, या फिर फॉरेन नेशनल्स। तो इन लोगों को आ, आपका CUET 2024 का एग्जामिनेशन नहीं देना, नहीं तो सभी स्टूडेंट्स को CUET 2024 का एग्जामिनेशन देना है। कैंडिडेट को सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ पास होना है और वो लोग बहुत इजीली क्लास ट्वेल्थ के बाद अपना, अ, CUET का एग्जामिनेशन दे सकते हैं। कोई भी आपका बोर्ड का बैरिगेटिंग नहीं है कि कोई भी बोर्ड से आप रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड, जो भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड होता है, उससे आप लोग पास आउट होने चाहिए और आप लोग CUET का एग्जामिनेशन दे सकते हैं और Delhi University के अंदर एडमिशन पा सकते हैं। अगर मैं बात करूंगा for admission it is mandatory to appear in CUET 2024 in दो subject in which he और she passed in class twelfth examination. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, देखो मैंने इसमें हैशटैग भी लगा रखा है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है चाहे आप साइंस के हो, कॉमर्स के हो, आर्ट्स के हो, आप सभी को वही फॉर्म के अंदर भरना है, CUET के फॉर्म के अंदर वही एग्जामिनेशन देने हैं जो कि आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में दिए हो। इस चीज को बिल्कुल क्लियर कर लो। बार बार हजारों लाखों बच्चे यही डाउट में रह जाते हैं और अपना अच्छे मार्क्स आने के बावजूद भी Delhi University के अंदर एडमिशन नहीं पा पाते, क्योंकि वो लोग इस चीज को समझ ही नहीं पाते। आप लोगों को चाहे स्ट्रीम चेंज करनी है नहीं करनी है, अपनी स्ट्रीम में एडमिशन लेना है, दूसरी स्ट्रीम में एडमिशन लेना है, आप सभी को CUET के अंदर उन्हीं सब्जेक्ट का पेपर देना होगा जो कि आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ के अंदर पढ़े हैं। जैसे कि साइंस का स्टूडेंट अगर कोई है तो उसने क्लास ट्वेल्थ के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो का एग्जामिनेशन दिया होगा। उसको चाहे साइंस के बीएससी ऑनर्स करना है, चाहे बीए ऑनर्स करना है, चाहे बीकॉम करना है, चाहे आपको बीएमएस करना है, किसी भी स्ट्रीम में अगर आपको जाना है ना, आपको सिर्फ और सिर्फ अपना क्लास ट्वेल्थ के डोमेन्स ही देने पड़ेंगे with English and GT. I hope ये चीज क्लियर हो गई है। चाहे कॉमर्स का स्टूडेंट है, अगर उसकी मार्कशीट के अंदर कॉमर्स के सब्जेक्ट्स है ना, तो आप सभी को Delhi University के लिए एलिजिबल होने के लिए अपने क्लास ट्वेल्थ के ही आपको सब्जेक्ट्स भरने होंगे। इस चीज को बिल्कुल क्लियर कर लीजिए, बिल्कुल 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 क्लियर कर लीजिए, बिल्कुल भी इसमें डाउट में नहीं रहिएगा। इस चीज को बार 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 रिपीट कीजिएगा कि जिससे आप लोगों को डाउट ना रहे, राइट। अगर मैं आगे बात करूं ऑल द साइंस कोर्सेज, जितने भी साइंस कोर्सेज हैं, लेट्स से बीएससी ऑनर्स के जितने भी कोर्सेज हैं आपके, उसके अंदर आप सभी को इंग्लिश लेनी है और आप सभी को इंग्लिश सिर्फ और सिर्फ मिनिमम थर्टी परसेंट मार्क्स आएंगे उसके अंदर, ठीक है। उसके मिनिमम थर्टी परसेंट मार्क्स अगर आएंगे तभी आप लोगों की मेरिट कैलकुलेट होगी। फर्दर आपके इंग्लिश के मार्क्स कैलकुलेट नहीं होंगे फुल मेरिट के अंदर। फिर समझिएगा बात कि लेट्स से कोई ए स्टूडेंट है और बी स्टूडेंट है, उन्होंने BSc honours in mathematics let's say करनी है और ए स्टूडेंट के मार्क्स आ गए हैं थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट मार्क्स आए हैं उसके मैथ्स के अंदर, इंग्लिश के अंदर, और उसके डोमेन में बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं, ठीक है हो गया। और दूसरा बी स्टूडेंट है, उसके ए स्टूडेंट से डोमेन्स में ज्यादा मार्क्स आए हैं लेकिन वो इंग्लिश के अंदर अच्छे मार्क्स लेके नहीं आ पाया, तीस परसेंट से कम लेके आया है, तो वो कंसिडर नहीं किया जाएगा, उसकी मेरिट से वो मेरिट आउट हो जाएगा। क्लियर हो गई बात। अगर साइंस रिलेटेड कोर्सेज अगर आपको करने हैं तो आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लाने मैंडेटरी हैं, और अगर आपके बहुत अच्छे मार्क्स भी आ गए तब भी कुछ फायदा नहीं है, आप सभी को सिर्फ और सिर्फ थर्टी परसेंट मार्क्स ही लेके आने हैं। I hope ये क्लियर हो गया होगा, कोई बहुत बड़ी डिफिकल्ट ये स्टेटमेंट नहीं है और वो मैंने आपको समझा भी दी है। क्लियर हो गई बात। सिर्फ और सिर्फ साइंस रिलेटेड रिलेटेड कोर्सेज के अंदर होने वाला है। और जैसे कि कोई बीएमएस का कोर्स करना चाहता है, let's say BCom honours in economics करना चाहता है, ठीक है, ये वाले कोर्सेज के अंदर इंग्लिश के पूरे के पूरे मार्क्स आएंगे, ठीक है ना, पूरे के पूरे मार्क्स आएंगे। मतलब कि लेट्स से अगर आपने दो सौ में से एक सौ पचानवे, एक सौ अस्सी मार्क्स स्कोर किए हैं तो मेरिट के अंदर पूरे के पूरे मार्क्स आपके कंसिडर किए जा रहे होंगे। और अब क्या कहा उसने, नो मिनिमम एज बार। अब बहुत सारे स्टूडेंट के ये होते हैं कि सर आ, मैं तो इस एज ग्रुप में मैंने क्लास ट्वेल्थ पास कर लिए, कोई भी एज ग्रुप एज बार नहीं है आपके पास, बिल्कुल क्लियर कर लीजिएगा। Delhi University के अंदर अगर आपको एडमिशन लेना है तो कोई भी एज बार नहीं है।
सिर्फ और सिर्फ आपको क्लास ट्वेल्थ पास होने चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड से, और आप लोग गुड टू गो है in Delhi university. I hope यहां तक सारी की सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अगर मैं बात करूं कैटेगरी सर्टिफिकेट की, बहुत सारे बच्चों को यह डाउट होता है कि सर कैटेगरी सर्टिफिकेट कब बनाना है। बहुत सारे बच्चों के कैटेगरी सर्टिफिकेट्स पहले बन रखे होंगे, सन 2022 में बन रखा होगा, सन 2023 में बन रखा होगा, तो कोई भी आपका वैलिड नहीं है। आप सभी को कैटेगरी सर्टिफिकेट्स 31 मार्च 2024 के बाद के बने होने चाहिए। इसी वजह से ये वाली वीडियोस आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। हर एक स्टूडेंट को मैं बोलना चाहूंगा, यहां पे जो बता रहा हूं ना, लास्ट ईयर 2023 के अंदर जो लाख सवा लाख बच्चों को एडमिशन प्रोसेस के लिए भी बिठाया नहीं गया, काउंसलिंग के लिए भी बुलाया नहीं गया, क्योंकि उन लोगों ने फॉर्म फिलिंग में गलतियां कर दी थी। तो इसी वजह से मेहनत कितनी भी कर लो आप लोग, अगर आप लोगों ने फॉर्म फिलिंग के अंदर चीजें गलत कर दी, अगर आप लोगों ने एडमिशन जो कि क्राइटेरिया देता है आपकी यूनिवर्सिटी, अगर उसको फुलफिल नहीं किया ना, तो आप लोग चाहे 100 परसेंटाइल लेके आए हो, चाहे कितने भी परसेंटाइल लेके आए हो, आप लोगों का एडमिशन नहीं होगा, आपको आपको काउंसलिंग के लिए तक भी नहीं बुलाया जाएगा। तो इसी वजह से कह रहा हूं, जैसे ओबीसी है, एनसीएल, जनरल, ईडब्ल्यूएस है, एससी एसटी वाले हैं, तो सबको अपने सर्टिफिकेट्स 31 मार्च 2024 के बाद ही बनवाने हैं। बाद आफ्टर लिखा हुआ है, याद याद कर लीजिएगा इस चीज को, ठीक है ना। अब बहुत सारे बच्चों को ये चीजें होंगी कि सर हमारे बोर्ड्स के एग्जामिनेशन है, ठीक है यार, थोड़ा सा हसल रहता है इस समय पे, लास्ट ईयर आप सभी का है, वो आपको बोर्ड्स भी देने हैं, आपको CUET की प्रिपरेशन भी करनी है, आप सभी को फॉर्म फिलिंग भी करना है, बहुत सारी चीजें करनी होती है, लेकिन एक ही साल है यार, हर साल आप सभी का ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। अब देखो, मैं अगर बात करूं काउंसलिंग बाय CSAS portal, तो आप सभी को जैसे कि अगर आप बहुत सारे बच्चे यहां पे ये भी दिक्कत करते हैं, सोचेगा कि ये भी दिक्कत करते हैं कि उन लोगों ने सोच लिया कि हमने CUET का फॉर्म फिल कर दिया है तो इसका मतलब ये है कि हमारा एडमिशन हो जाएगा, अब मेरे को बस पढ़ाई पढ़ाई करनी है, अच्छे मार्क्स लेके आ जाऊंगा तो मेरा एडमिशन पक्का है। नहीं है आपका पक्का एडमिशन अगर आप लोगों ने CSAS portal के अंदर Delhi University के अंदर नहीं अप्लाई किया तो। और मोस्ट प्रोबेबली अब देखो ये भी बातचीत चल रही है कि आप सभी की सारी यूनिवर्सिटीज का एक सिंगल पोर्टल होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो आप लोगों को CSAS portal तो डिसॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही एक ही एक ही पोर्टल के ऊपर आपको अप्लाई करना होगा और सारी यूनिवर्सिटीज पे आप सभी एलिजिबल हो जाएंगे, फिर आपको मार्क करना होगा अपनी प्रायोरिटीज, राइट। तो अभी तक तो फॉर the time being उस वाले पोर्टल की बात नहीं हुई है, तो अभी तक हम लोग ये बात करना चाहेंगे 2022 के अंदर जो हुआ है, 2023 के अंदर जो हुआ है, वो ही 2024 के अंदर होगा। आप सभी को CSAS portal के अंदर अप्लाई करना जरूरी होगा। CSAS portal होता है कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम, और ये सिर्फ और सिर्फ Delhi University के अंदर है, ठीक है। तो इस CSAS portal के अंदर अगर आप लोग अप्लाई करेंगे तो it means कि आप लोग Delhi University के लिए आप एलिजिबल हैं, आप लोग अप्लाई कर रहे हैं। I hope यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब यहां पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि अगर मैंने कोई स्ट्रीम चेंज करी, मैं साइंस का स्टूडेंट हूं, अगर मुझे कॉमर्स के लेट से कोर्स करना है, बीएमएस करना है मुझे कोर्स, तो क्या कोई पेनल्टी लगेगी? कोई भी पेनल्टी नहीं लगेगी। फिर से मैं कह रहा हूं, थर्ड पॉइंट पे वापस जाना, आप सभी को सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स भरने हैं, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स नहीं भरे तो पेनल्टी छोड़ो, आप लोगों को कुछ भी नहीं भर रहा होगा। Delhi University बाहर से बोल देगी टाटा बाय बाय, ठीक है, टाटा बाय बाय आप सभी को बोल देगी।
मेरिट कैलकुलेशन होगी सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के ऊपर, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के ऊपर मेरिट कैलकुलेशन होगी। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे कोर्सेज हैं, आप सभी को मैं बोलना चाहूंगा, जैसे कि आपके <clears throat> बीएमएस का कोर्स ही मैंने बोल दिया, ठीक है, बीएमएस बीबीए का अगर आपको कोर्स करना है तो आप सभी के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होते हैं, जैसे कि आपका एक लैंग्वेज हो गया, मैथमेटिक्स है और एक है जीटी, तो आप सभी को चाहे कितने भी आपने सब्जेक्ट्स भरे हो, आपको बीएमएस के लिए सिर्फ और सिर्फ ये वाले कोर्सेज का आपको देने पड़ेंगे। आपके लेट से बीएससी के कोर्सेज करने, बीएससी ऑनर्स के कोर्स करने, तो एक लैंग्वेज है, एक आपका क्या है, आपके तीन डोमेन्स आ जाएंगे, ठीक है, तो आपके सिर्फ और सिर्फ इतने ही कोर्सेज आपके एलिजिबल होंगे, इसमें थर्टी परसेंट मार्क्स आने हैं। और जैसे आर्ट्स वाले कोर्सेज होते हैं, जैसे बीए और BA BA honours in political science कर रहे हैं, तो उनके अपने अपने कोर्सेज के कॉम्बिनेशन होने वाले हैं। तो आप सभी को सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि एक सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन लीजिएगा। बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं, एक अगर आपने सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन अगर आपने पकड़ लिया ना, तो उसके बाद की आपकी टेंशन खत्म है। क्योंकि देखो, मैं ये कहना चाहूंगा, आप सभी को यही एडवाइस करूंगा कि यस, एक कोर्स को एक आप एक एक कोर्स को एक कॉलेज को बिल्कुल दिमाग में बिठा लो कि यस, इस कोर्स के अंदर, इस कॉलेज के अंदर मुझे एडमिशन लेना है। लेकिन अगर फॉर द वर्स्ट भी अपने आप को आपको प्रिपेयर करके रखना पड़ेगा कि इफ इन केस कि अगर नहीं हो पाया तो क्या करूं, तो ऐसा नहीं हो कि साल बर्बाद हो। इसलिए बोल रहा हूं बेस्ट कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन पकड़ लेना और आप लोगों का एडमिशन हो जाएगा। और बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अगर आपको जानना है तो आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बताना, मैं आप सभी के लिए बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बता दूंगा कि जिसके थ्रू ना सिर्फ Delhi University, हर एक यूनिवर्सिटी, जितनी भी यूनिवर्सिटीज आप सभी के CUET के अंदर आपका पार्टिसिपेट करने वाली हैं, हर एक कोर्स के अंदर, हर एक कॉलेज के अंदर आप लोग एलिजिबल हो जाएंगे उस सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के थ्रू, राइट। तो स्टूडेंट्स आई होप यहाँ पे सारी की सारी चीजें आप सभी के लिए क्लियर हो गई होंगी। और मैं नहीं चाहता पर्सनली कि आप लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, मुझे पता है बहुत सारी चीजें आपको बोर्ड्स की प्रिपरेशन करनी है, CUET की प्रिपरेशन करनी है, तो आप लोगों का बिल्कुल भी मेहनत जाया जाए, तो आप लोग गलतियां ना करें। इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट सेशंस मैं आप सभी के लिए लेके आता रहता हूं। अगर आप लोग को ऐसे सेशंस और देखने हैं तो आप लोग इससे प्रीवियस वाले सेशंस देख सकते हैं और अपकमिंग सेशंस और भी आने वाले हैं। तो सारे के सारे सेशंस आप सभी के लिए CUET से रिलेटेड सबसे ज्यादा मैंडेटरी होने वाले हैं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और यहाँ पे ही सारी की सारी चीजें मैं खत्म करता हूं और जितनी भी CUET से रिलेटेड updates है आपको CUET Wallah पे सबके सब मिलने वाली हैं। Thank you students, God bless you all, bye bye, take care and ऐसे ही अपने चीजों को क्लियर करते रहें एंड CUET के अंदर फोड़ के आने वाले हैं। Thank you students, God bless you all, जय हिंद, टेक केयर।